नमस्कार मैं हूँ सूकृती रॉय और आप देख रहे हैं One India Hindi रोहित शेखर मडर केस में आरोपी पतनी अपूर्वा तिवारी को क्राइम ब्रांच ने साकेत कोट में पेश किया जहांसे कोट ने अपूर्वा को 14 दिन की न्याईक हिरासत में भेज दिया है अपूर्वा को चश्मा पहननी की कोट ने इजाज़त दे दी है अपूर्वा ने तिहाड में अलग बैरक में रहने की गुजारिश कोट से की थी जिसे कोट ने अब खारिच कर दिया है बतातें कि पूर्व मुख्यमंत्री और राजपाल एंडी तिवारी के बेटे रोहित शेखर तिवारी की मौद की पहली आखिरकार सुलज ही गई कातल के तोर पर घर से जो चेहरा सामने आया है वो कोई और नहीं बलकि रोहित की पत्नी अपूर्वा शुक्ला तिवारी का ही है अपूर्वा की दस महिने पहली ही रोहित से शादी हुई थी इस हत्याकाइंड की जाच कर रही पुलिस अधिकारी ने कहा कि इस दौरान अपूर्वा ने रोहित को मौत के घाट उतार दिया पुलिस के मताबिक एक महिला के साथ शराब पीने को लेकर रोहित और अपूर्वा में बहस हुई थी हत्या करने के बाद अपूर्वा ने सबूत तक नश्ट कर दिये ये सब एक से डेड़ घंटे के भीतर म अपूर्वा ने अकबूल नामे में कहा था कि वारदात की रात रोहित और उसके बीच जम कर जगड़ा हुआ था दोनों बेडरूम में ही जगड़ रहे थे रोहित शराब के नशे में था उसने काफी शराब पी रखी थी धीरे धीरे उन दोनों का जगड़ा हाता पाई मे बदल गया अपूर्वा के मुताबक उस वक्त दोनों ही एक दूसरे को मारने की कोशश कर रहे थे इस बीच अपूर्वा के हाथ रोहित के गले तक जा पहुंची और उसने रोहित को मौद की नींद सुला दी बता दें की 12 मई 2018 को रोहित और अपूर्वा शादी के बंधन में बंधे थे दिल्ली के एक फाइव स्टार होटल में शादी समाहरों आयजत किया गया था जिसमें देश के कई बड़े नेता और अधिकारी और जाने माने लोग शामल हुए थे शादी के बाद रोहित की मा उज्वला बहुत खुश थी लेकिन एक साल के अंदर ही दोनों की रिष्टे बिगड़ गये दोनों का मामला इतना बिगड़ गया था कि बात तलाग तक जा पहुंची फिलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ